आज के थियोरी थ्रू प्राब्लम्स में हम जो दो क्वेशन्स डिस्कुस करने जा रहे हैं उसमें से एक पर्टिक्लर प्रॉपर्टी की विसिनल पोजिशन पर दो आयोडीन हमेशा अंस्टेबल होते हैं यह एक बहुत इंपॉर्टन प्रॉपर्टी है आप ध्यान रखे कि विसिनल पर दो आयोडीन अंस्टेबल होते हैं पर दो ब्रोमिन, दो क्लोरिन, दो फ्लोरिन ते हैं पर्फेक्ली स्टेबल इनमें कुछ भी डिफरेंस उसमें जो भी हम आज आयोडीन के लिए बात करेंग आप अगर आयोडो अलकेन का सैंपल एयर में वैसे भी रखते हैं तो कैसे वो अपने आप टाइम के साथ कलर जनरेट कर लेता है वो पॉइंट भी इसकी लेस बॉन डिसोसेशन एनरजी से ही कंक्लूड होता है जेम डाय हलाइड अगर है तो देखिया आयोडो फॉर्म इस बिल्ली स्टेबल तो एक ही कारवण फर्थ रिया यूडील स्टेबल बट विसिनल पर दो भी अन्स्टेबल तो इस पॉइंट की तरफ इस वे क्वेशन क्योंकि आ जाते हैं इस से आपको कैसे दो क्वेशन सा सकते हैं इसको हम यहाँ डिसकुस करने जा रहे हैं। But before I start, let me remind you that if you haven't subscribed to our channel yet, do it right away. If possible, do share it with your family, friends and students. अगर आप इस वीडियो के एंट तक हमारे साथ हैं, आप को एवीडियो अच्छा लगता हैं, तो प्लीज हिट लाइक बटन. So, let's start. Consider the following reaction, how many different organic products are formed at the end of the reaction. How many different, मतलब stereo अगरा की गिंती जरूर कंसिडर की जाएगी? क्योंकि कही दिया है different products कितने बन रहे हैं, कहीं नहीं लिखा excluding stereo. So, ozone lysis in the presence of zinc and water, तो ये normal ozone lysis होगा. यहाँ CHO, यहाँ CHO, यह चौँच तो एक तरफ थी तो एक ही तरफ रहेगी. और यह दोनों एक ही साइड रहेंगे. These both will be on the same side, अगर मैं मान लों कि यह दोनों इस तरह से हमारी तरफ हैं. अगर, यह ना? अब इस पर इसने कहा कि CH3, Mg, Br का attack लिया जाए. ठीक है? अब जब यह दोनों का आपने निश्चित ही कर रखाएं कि यह उपर ही होने हैं. Choice है ही नहीं हमारे पार. और अब यहाँ पर COHCH3 और यहाँ भी CHOHCH3 बनेगा. ठीक? तो यह पोजिशन तो FIX ही है. इसको आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं. कौन सी पोजिशन की बात कर रही हूं? यह जो wedge पर आपने group लगा रखे हैं तो यह तो FIX है. इन दोनों पर ही जो जो changes हो सकते हैं. इन दोनों पर क्या-क्या case बन सकते हैं? यह तो यह दोनो R में बने हैं. यह यह दोनो S configuration में बने हैं. That is one possibility. यह बन सकता है. तो यह दोनो R और R, S और S में बने यह दोनों तो अलग-अलग case होई. क्योंकि यह आपस में अभी कहीं भी कोई mirror image या super impossibility हमें देखने को नहीं मिलेगी. यह दोना यह अपस में एक दूसरे के एक तरह से inantium और साबित होंगे. एक case हो सकता है कि यह R, S हो या यह S, R हो. यह possibility है. पर यह जो case है ना जब एक R और एक S हुआ तो यहाँ पर mirror image बन जाएंगे एक दूसरे के R की image S और यह दोनों wedge पर हैं ही. तो यह तो एक ही consider होंगे, they cannot be considered as two, एक यह, एक यह और एक यह, तो total जो इसमें हमें product लग रहा है, total product जो इसके दिख रहे हैं, वो three product आ रहे हैं. ठीक, हाँ यह आपको ध्यान रखना है कि आपको यह wedge और wedge पर ही रखने हैं, they should not change a position to wedge dash और dash wedge. कारण यह एक ही side से, original इनकी जो positioning है, जो हमें compound में दे रखी है, वो एक ही side दे रखी है, तो यह wedge dash का case तो होई नहीं पाएंगे, इसलिए आपको इसी को एक ही तरफ रखते हुए कितने case बनेंगे, यह देखने हैं, and that is answer three. क्योंकि यह CH3-MGBR ही excess में दे रखा है, तो three. अगर यह ऐसा होता कि एक बड़ CH3-MGBR और एक बड़ C2H5 होता, तो यह मिरा निमेज नहीं बनते हैं, अत्तब आपका answer four हो जाता. ठीक, so now let's move to question number 13, glycerol is made to react with HI and the product formed is 2-hydropropane, we are asked number of moles of HI consumed per mole of glycerol to form the above product, let it be P, and we have to find the value of this P. इस question का approach करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि vicinal di-iodides जब भी बनेंगे, यह unstable होते हैं, और यह unstable इसलिए होते हैं क्योंकि आराम से vicinal position पे radical formation से iodine अगर हटाएं, तो यह alken generate कर देते हैं, ठीक, मैं ध्यान दीजेगा कि vicinal di-iodides कह रहे हूं, gem di-halides, even tri-halides, जैसे CHI-3, यह stable हैं, यहां कोई problem नहीं हैं, लेकिन अगर vicinal position होती है, तो being a good living group, यह leave करते हैं and we form alkenes again, तो जब glycerol पर यह reaction हमने कराई, तो three moles of HIV react करा, three moles of HIV react करने से CH2I, CHI and CH2I बन गया, अब vicinal position पर से यह दो iodine हटे, तो हमारे पास allyle iodide product बन जाएगा, बट allyle iodide में तो double bond है और double bond पर HI electrophilic addition दे सकता है, इसलिए हमारे पास यह बन गया, 1,2 iodopropane, फिर से हम यह iodine हटा सकते हैं और यह CH2, 11, CHCH3 प्रोपीन तयार हो गया, प्रोपीन पर दुबारा अगर HI का addition किया जाए, तो हमारे पास 2 iodopropane बन गया, अब हम count करें, तो 3, 4 and यह 5 है न, तो per mole of glycerol, 5 moles of HI जो है, वो consume होते हैं नजर आ रहे हैं, और यही question हम से पूछा गया है कि, how many number of moles, how many number of mole of HI is consumed, so answer is 5 for question number 13, तो इसी के साथ हमारा ये वाला discussion यहां खतम होता है, next discussion में हम दुबारा मिलेंगे, जल्दी next video के साथ, till then take care, but जाने से पहले, do not forget to hit the like and subscribe button, share our channel with your friends, family and peers, take care, bye-bye. झाल